या जी अब हम आ गए हैं आपका कल का टार्गेट लेके कल अपनी टू-डू-लिस के अंदर एड़ कर लेना सुबहे जब पढ़ने लगो तब तो हम एक दिन पहले ही देदेंगे रोज रात को आठ बजे शाम को आठ बजे तुम्हारे पास ये टार्गेट आएगा बुक से बुक का लिंक डेस्क्रिप्शन में है जाके कोई खरीज सकता है जिसके पास नहीं है वो अब प्रिवेस हम पहले रिविजन करेंगे जितना भी हमने याद किया है वो रिविजन करेंगे एक दो तीन दिन का जितना भी हमने याद किया है वो उसके बाद हम क्या करे करेंगे क्या वो देखो आप सिनोनिम करेंगे हम 31 से 40 तक 31 नंबर से लेके 40 नंबर तक ठीक है उसके बाद हम करेंगे एंटोनिम 31 से 40 डेली हम 10-10 कर रहे हैं इससे आपका 3-4 महिने के अंदर सिनोनिम एंटोनिम कवर हो जाएगा बहुत थोड़ा कर रहे हैं लेकिन यह बहुत ज़्यादा हम याद कर लेंगे इसको वन वर्ड सब्स्ट्यूशन 61 से 80 तक यह हम 20 करेंगे 61 नंबर से लेके 80 नंबर तक उसके बाद इडिम्स और फ्रेजिज करेंगे 61 से लेके 80 नंबर तक ठीक है उसके बाद आ जाती यह वकाइब का पार्ट हो गया अब आती है स्टैट का लिंक वहाँ पर जाके आप चैक आउट कर सकते हो डाउनलोड करवा हो हाड को पीडियाप से याद करो कैसे भी करो लेकिन कर लो भाई पहले सबसे पहले हम प्रीवेस रिवीजन करेंगे प्रीवेस रिवेजन में हमने क्या करना था अनुनाचल परते से स्टार्ट हुआ किरन से कर रहे हैं मिस्ट्री बुक का लिंक डेस्क्रिप्शन में जिसके पास नहीं है वो जाके खरीच सकता है उसके बाद भीया प्रीवेस रिवीजन जरूरी है क्योंकि रिवीजन करेंगे तभी आपना आगे का याद करेंगे पहले रिवीजन उसके बाद आगे का करो ठीक अब बात आते है पॉलेटी की भाई यह पॉलेटी की पीडिएफ है टेलेग्राम पे डाल रखी है मेरे खुद के नोट से अभी जेक सुमान सर से केरियर विल से मैंने बनाई हुई है यहां से भार कुछ भी नहीं आता भाई या क्योंकि पॉलेटी भाई बहुत कल एक से तीन क्लास हमने कर ली थी उसका रिवीजन करेंगे अच्छे तरीके से उसके बाद चोती क्लास कल हम याद करेंगे पॉलेटी में सिर्फ इतना ही था भी यह अब बात करते हैं बाई लोजी और करंट अफेर्स की जो आप मोस्ट अवेटिड है अपनी पीडिएफ इसको हम कल से करेंगे स्टार्ट ठीक है करंट अफेर के लिए अभी बैस चल रही है मेरे और मेरे दोस्तों के बीच में क्या कैसे करें कहां से करें एक्जाम औरेंटी देंगा बाई लोजी के एक भाई सोनु है वो बना रहा है तुम्हारे लिए पीडिएफ दो क्लासिस उ जहां से हम क्या करेंगे भाईया रिविजन करेंगे हम सबसे पहले मैथ उठाने से पहले हम रिविजन करेंगे बारा से अठारा जो हमने टेबल याद की थी वो टेबल दुबारा से रिवाइज करेंगे टेबल याद करना पहाड़े वो बहुत जरूरी है भाईया उसके ब भाद भाद रिवीजन करनी है फ्रेक्शन्स की जो प्रसंटेज की फ्रेक्शन्स है उनकी एक बटे दो से लेके एक बटे शोडा तक हमने याद कर ली थी उनका रिवीजन करना है कल और याद क्या क्या करनी है एक बटे अठारा की याद करनी है एक बटे 21 की याद करनी है एक इतना मैं बता रहूँ ना उतना कर लो बस उसके बाद परसंटेज में हम क्या करेंगे सबसे पहले तो भाईया नोट्स हैं मेरे मैच के जिसको अच्छे लगते हैं टेलिग्राम के उपर मैंने दो टोपिक डाल रखे हैं 3D और नंबर सिस्टम और इंगलिस के नाउन के दिए डाल रखे हैं जिसको समझ में आते हैं और वो नोट्स से करना चाहता है तो हम तो भाईया करवा रहे हैं नोट्स से ही आप अगर नोट से करना चाहते हो इंस्टाग्राम का लिंक डेस्क्रिप्शन में है जाके इंस्टाग्राम पर मेरे को मैसेज कर देना मैं आपको देद दूँगा लेकिन सबसे पहले मेरे नोट से देख क्या आणा उसके बाद ही आप नोट से पर्चेज करना ये पेड होंगे मैथ के सो रुपए में, इंगलिस के भी सो रुपए में ओके भईया जी, तो हमने पहली सीट कंपलीट कर ली है बिल्कुल परसंटेज की दूसरी सीट हम स्टार्ट कर रहे है दूसरी सीट में हम क्या करेंगे भईया दूसरी सीट के एक से लेके 20 तक के क्योंकि मैंने पोल डाला था कल टेलिग्राम के उपर 20 कुशन करवाएं या 30 कुशन करवाएं सब बोले जी 20 ही करवाद दो हम से नहीं होते कोई बात नहीं भईया, 20 कुशन कर लो इससे आपका तीन महीने में पूरा मैथ कंपलीट हो जाएगा ठीक है जी उसके बाद भईया हम 3D उठा रे हैं, मैं इंशरेशन 3D ठीक है, उसमें हमने पहली दो सीट कंपलीट कर ली थी, 1st और 2nd ठीक है, हमें अब कल रिवीजन करना है, कॉंसेप्ट का जो पहली और दूसरी शीट में दिये वे हैं और कॉंसेप्ट किस-किस के होंगे क्यूब के, क्यूबोईड के और सिलेंडर के तीनों हमने टोपिक कर लिये थी, इनके कॉंसेप्ट हमें देख बार रिवाइज करने हैं आगे करने से पहले, क्योंकि कॉंसेप्ट कर लो क्यूशन जाने दो भाड में क्यूशन आपने पहले कर लिये थे ठीक है जी भईया जी, उसके बाद हम करेंगे कल कौन स्टार्ट करेंगे थर्ड सीट अपनी, थर्ड सीट में हम क्या करेंगे एक से लेके 20 तक के कुशन हम कल सोल करेंगे बस इतना ही था 20 कुशन परसंटेज के 20 3D के 40 कुशन हो गए उसके बाद हम उठाएंगे जोमेटरी जोमेटरी भाई हम तिल्दा एक्जाम तक करेंगे जोमेटरी के अंदर 500 कॉंसेप्ट हैं बिल्कुल भी समझ में नहीं आएंग ठीली फिर और पहली फ्रीसीट हमने कौनच कमप्लेट की थी лиन êं एंगल की ठीकnect करने हैं और मदर को ऊवर आगए जैदीप सर से करो भाइए इंग्लीज ठीक है जिए हिजन के भी नोट्स में डाल रखें भगवान अभया पर भूखु नाउन हम स्टार्ट किया था नाउन के हमने रिविजन करना है 1-15 हमने याद कर ली थी उसका रिविजन पहले एक बर नोट्स से रिविजन करना है टेल मांन पूरा नाौन कम्प्लेट हो जाएगा तुम्हारे भाई ने 3 दिन में नाउन रगड़वा दिया तुम्हारा continent is उसके अंदर हैं चार चार पांस पांस पेज होते हैं, एक क्लास के अंदर मुस्किल से तो आपके 10-15 पेज लगेंगे, ना उन पूरा आपका रगड जाएगा, और मैं कोई बहुत ज़्यादा हवाय बात नहीं कर रहा है, बहुत आसान एक करना, ठीक है, आप 10-12 घंटे दे अब बात करते हैं, रीजनिंग के, रीजनिंग का सिर्फ एक रामबान तरीका, टेस्ट बुक, टेस्ट बुक से एक मौक दो डेली टिला एक्जाम, बस तुम्हारा रीजनिंग को देखने की जूर्त नहीं है, और भाईया, ये मेरे लिंक से ये परचेज कर लेना, पास आपको कोट बता देता हूं, एक खेतों का खिलाड़ी आज किताबों का बादशा बन बैठा है, देखो आज वो अपना नाम करने के लिए दिन रात एक कर बैठा है, वाँ भाई, वाँ बाई, संधी मान गये तिरको, उसके बाद भाई, कर लो, या मर जाओ, कुछ भी कर ल और अपना कली का ये काम है, ये कर लेना, तीन-चार महीने में ऐसे करते रहोगे, तुमारा सले बस कंप्लेट, उसके बाद मौक देंगे, कोई टाइंचन नहीं, सीजल हो जाएगा भी या,